भाइयों मेरे, क्या हाल है आप लोगों के? होपफुली सब बढ़िया चल रहा होगा यार। यार आज का मौसम ना थोड़ा सा ना बढ़िया है, दिखाऊं आपको, एक सेकंड दिखाता हूँ। भाई आज निकल रही है धूप, तो चलते हैं नीचे, ठीक है। पहनी अपनी हवाई चप्पलें। ये ना यहाँ पे मैं एयरबीएनबी है इटली में, जहाँ पर रह रहा हूँ। अच्छा भाई, लोकेशन का नाम है आग्रोपोली, जिला जैसे बोलते हैं हमारे यहाँ, प्रोविंस जिला आग्रोपोली है। और जो कस्बा है या छोटा सा टाउन जहाँ पे ये बिल्डिंग है उसका नाम है लोरियाना सिलेंतो। बाहर का नज़ारा और ये ये देखो पहाड़ों के नज़ारे हैं यार। हमारे यहाँ भी तो ऐसे हो, ऋषिकेश वगैरह में भी शायद टेम्परेचर ठीक ठाक है यार, यहाँ पे 20 डिग्री के आसपास। और ये रहा दूसरी मंजिल पे वो वाला हमारा अपार्टमेंट जहाँ पे हम रह रहे हैं। नज़ारों के मज़े लो, बैठने बिठाने की जगह। तो भाई यहाँ पे मेरा ये है कि यहाँ पे मैं नीचे आता हूँ कभी कभार तो घूम फिर लेता हूँ। धूप का होना मतलब बहुत बड़ी चीज़, तो आज धूप है इसलिए आपका भाई आप लोगों से नीचे यहाँ पे बरामदे में बैठ के बात करेगा। तो भाइयों हम आ गए नीचे यार, ले तो सूरज भी चले गया <laughs> आने से पहले नीचे। सुहाना सफ़र और ये मौसम हसी। अब भाई लोग हैं साथ में तो टेंशन का आएगी। तो दोस्तों एक चीज़ हमेशा याद रखना, Europe में जितना नॉर्थ पे आप जा रहे हो, नॉर्डिक कंट्रीज़ अगर जो आप जा रहे हो, नॉर्डिक कंट्रीज़ माने डेनमार्क, स्वीडन, नॉर्वे, फिनलैंड, ठीक है, आइसलैंड, इस तरफ आप जा रहे हो तो भाई सूरज को आप India से ही नमस्ते कर देना, क्योंकि उसके बाद तुम्हें सूरज नहीं दिखने वाला, ठीक है। कभी once in a blue moon kind of a thing, हाँ जय सूरज देवता वापस आ गए, ऐसे दिख गया तो बात अलग है। पर नॉर्डिक कंट्रीज जा रहे हो तो भूल जाओ, सूरज तुम्हें दिखने वाला है, और धूप भी भूल ही जाओ यार। और जहाँ तक मैंने सुना है माइनस बीस तक वहाँ पे माइनस पच्चीस आराम से जाता है, ठीक। तो नेदरलैंड्स हो गया, बेल्जियम हो गया, फ्रांस हो गया, मिड वेस्ट Europe के साइड में आ गए, जर्मनी भी इस लेवल पे, ठीक। तो इन देशों में भाई बारिश, सर्दी या मिक्स ऑफ एवरीथिंग है, ठीक है। जब तुम साउथ ऑफ फ्रांस से तुम जाना चालू करो, स्पेन अगर जो तुम देखो, फ्रांस यहाँ पे है ऐसे, फ्रांस, स्पेन यहाँ पे है, पोर्चुगल यहाँ पे है, इटली यहाँ पे है। तो फ्रांस के अगर जो तुम साउथ से अगर जो नीचे जाना चालू करोगे तो वहाँ मौसम कंपेरेटिवली अच्छा रहता है, सुहावना मौसम भी रहता है, गर्मियाँ भी हो जावे मेरे भाई, गर्मियों के बाद अच्छा खासा अक्टूबर तक ठीक ठाक मौसम वहाँ पे रहता है, ठीक है। सबसे ज़्यादा गर्म देश जो तुम्हें देखने को मिलेगा Europe के अंदर, एटलीस्ट वेस्टर्न Europe के अंदर, वो है Spain, south of Spain. South of Spain में भाई अच्छी खासी गर्मी पड़ती है। मेरे पास वीडियोज़ हैं, मैं चैनल पे अपलोड करूँगा, मुझे ढूंढनी पड़ेंगी थोड़ी, उसमें आप लोग देखना। पोर्चुगल में भी अच्छी खासी ठीक ठाक गर्मी है। अब असली बात भाई, असली बात है यहाँ पे बारिश की, और बारिश की है यहाँ पे प्रॉब्लम जो तुम लोगों से कोई शेयर नहीं करेगा और तुम्हें बताएगा भी नहीं कोई, किसी इंडियन यूट्यूबर ने बताया भी नहीं होगा अब तक। यहाँ पे मेनली पंगा रहता है बारिश का, या सूरज नहीं रहता, बादल छाए रहते हैं आसमान में और सूरज बादलों के पीछे छुपा हुआ है, या बारिश हो रही है, ये हो रहा वो हो रहा भाई। अच्छा, ऐसा मौसम जब आप भारत से आओगे, ऐसा मौसम यूजुअली सारे देशों में रहता है Europe के, कि बादल रहेंगे, बारिश कभी भी हो जाएगी। ज़्यादातर करके तुम्हारे दिन एक साल के अंदर सौ दिन सौ दिन की कम से कम बारिश होगी। फ्रांस में, जर्मनी में, नीदरलैंड्स में एटलीस्ट सौ दिन की बारिश रहेगी, सौ दिन से ऊपर तो रहेगी रहेगी। तो जहाँ पे मैं रह रहा हूँ फ्रांस में, वहाँ पे 135 दिन की बारिश है भाई। तीन सौ पैंसठ दिन में से तुम्हारी 135 दिन की बारिश है। और उसके बाद भी जो दूसरे दिन है उसमें ये नहीं कि भाई धूप निकल रही है सब, उसके बाद भी कोई गारंटी नहीं कि धूप वूप निकलेगी, उसमें भी भाई बादल छाए हुए, छोटी मोटी बूंदाबांदी हो रही है, ये हो रहा है वो हो रहा है, सर्दियाँ हो रही हैं यार। गर्मी पड़ेगी दो महीने की अच्छे से, एक महीने की अच्छे से, दो महीने की आप लगा लो ऊपर नीचे करके, ये गर्मी पड़ेगी। और यूके, यूके का मैंने नाम नहीं लिया भाई, यूके में तो सबसे बुरा हाल है। लंदन में रहोगे, किसी बर्मिंघम में रहोगे, किसी और स्टेट में रहोगे यूके की, बारिश हमेशा रहेगी भाई। फ्रांस से भी ज़्यादा बारिश रहेगी, जर्मनी से भी ज़्यादा बारिश रहेगी, पोलैंड से भी ज़्यादा बारिश रहेगी। अच्छा, यहाँ पे ना एक ना बड़ी अजीब सी चीज़ है, यहाँ पे जैसे मैं काम करता हूँ भाई, यहाँ के लोगों के साथ उठना बैठना है, कुछ लोग नीदरलैंड्स के हैं, कुछ फ्रांस के हैं, कुछ जर्मनी के हैं, कोई स्विट्ज़रलैंड के हैं, ठीक है भाई। कोई भी मीटिंग में तुम चले जाओ, तुम यार तुम किसी ना तुम्हारा दोस्त रह रहा हो बाहर, उससे पूछना, किसी भी मीटिंग में तुम चले जाओ, साले सारी मीटिंग स्टार्ट टॉपिक पता क्या होता है? Weather. Oh, how's the weather today? Yeah, it's it's a bit sunny. So I'm I'm very happy. It's been some time since I've seen the sun. Oh yeah, it's it's raining here. Oh shit, it's so depressing. Ah, ये कंप्लेन से चालू होगी, और कंप्लेन किस चीज़ की होगी कि मौसम ख़राब है, मौसम बढ़िया है। जिसका मौसम बढ़िया होगा भाई उसके बत्तीस दांत बाहर आ रहे, जिसके यहाँ बारिश हो रही होगी वो ऐसा जैसा मर गया भाई। तो मीटिंग हमेशा इस टॉपिक से। तो जब मैं इधर आया मैं समझा नहीं, मैंने कहा साले इनकी ज़्यादा दिक्कत है, ये हर मीटिंग में मौसम की बात कर रहे हैं। मैं कहा पागल हो गया, दिमाग ख़राब हो गया इन लोगों का। मुझे टाइम के साथ पता चला कि इन लोगों को सूरज की भाई, तभी तो तुम देखो ना भारत में गोवा की बीच बीचेस जो है गोवा में या साउथ में चले जाओ भैया, हम जब गए थे साउथ में घूमने, मैं तो भाई एक सेकंड भी धूप में नहीं खड़ा हो पाया था, और वहाँ बीच में देखा तो भाई ये गोरे लोग नंगे पड़े, कोई पिछवाड़ा सेक रहा, कोई आगे सेक रहा, कपड़े कुपड़े कुछ नहीं, क्योंकि भाई इन लोगों को ज़रूरत है धूप की, यहाँ पर धूप नहीं आती ज़्यादा। तो मेरे भाई जितने भी आप लोगों में से बाहर आने का जिनका प्लान है ना, पहली बात तो घूमने आने का जिनका प्लान है, वो एक चीज़ अपने दिमाग में घुसा लो कि घूमने इधर आना है तो मई से पहले किसी भी देश में नहीं आना Europe के घूमने के लिए, ठीक है। बारिश में फंसे रहोगे या बर्फ़ में फंसे रहोगे, मई में आओ घूमने, मई से लेके अगस्त एंड तक, या फिर अगर जो स्पेन इटली में जा रहे हो तो सितंबर अक्टूबर तक भी ठीक ठाक मौसम रहेगा। पर अगर जब मिड वेस्ट कंट्रीज़ में आ रहे हो Europe की, फ्रांस में आ रहे हो, जर्मनी में आ रहे हो, पोलैंड में आ रहे हो, स्विट्ज़रलैंड में आ रहे हो, ऑस्ट्रिया में आ रहे हो, भाई मई में आना और अगस्त तक ना कल्टी मार लेना, क्योंकि उसके बाद बारिश होगी, उससे पहले बारिश होगी, उसके बाद ठंड पड़ेगी और उससे पहले ठंड पड़ेगी, ठीक। जो भाई मेरे यहाँ पे रहने के लिए आ रहे हैं, ठीक है, इन देशों में, वो दिमाग में अपने एक चीज़ घुसा लो कि भाई सूरज धूप तुम्हें ज़्यादा नहीं मिलने वाली। और ये नेगेटिव बात नहीं कर रहा हूँ भाई, आदत पड़ जाती है हर चीज़ की। आ रहे हो तो मेंटली प्रिपेयर करके आना कि भाई इन देशों में धूप कम रहेगी और थोड़ा सा अपने आप को तुम प्रिपेयर करके रखना उस चीज़ के लिए, ठीक है। जब बंदा बाहर आता है ना, देखो कोई भी इंसान अपने देश से उठ के बाहर किस लिए आ रहा है, कंफर्ट जोन से बाहर आ रहा है ना। कंफर्ट जोन से बाहर आने के लिए कुछ तो मोटिवेशन चाहिए। मोटिवेशन होता है पैसा, मोटिवेशन होता है प्रोफेशनल ग्रोथ, कुछ भी, कोई भी मोटिवेशन हो, ठीक है, पर कंफर्ट जोन से तो बाहर आ रहे हैं ना। कंफर्ट जोन से तुम बाहर आओगे तो मौसम का तुम्हें थोड़ा धक्का लगेगा, ठीक है। कल्चरल शॉक जिसे बोलते हैं, ये this is called weather shock. Weather का तुम्हें झटका लगेगा। मौसम ज़्यादा अच्छा होने की एक्सपेक्टेशंस मत रखना। बाहर आओगे घूमने के लिए, पढ़ने के लिए, नौकरी करने के लिए, रहने के लिए, किसी चीज़ के लिए भी बाहर आओगे तो इस चीज़ का ध्यान रखना, मई से और सितंबर के बीच में Europe तुम लोग आ सकते हो। उसके अलावा तुम्हें मौसम या तो ज़्यादा ठंडा मिलेगा या बारिश मिलेगी या बर्फ़ मिलेगी, जिसमें एक दो दिन शायद तुम लोग मज़े कर लोगे, पर उसके बाद ये लगेगा क्या यार क्यों आ गए इस टाइम, ठीक है, फालतू में पैसे बर्बाद कर दिए। और मेरे भाई जो लंबे टाइम के लिए इधर आ रहे हैं, स्टूडेंट्स जो हैं मेरे भाई, तो दिमाग में बना के रखना कि मौसम की थोड़ी बहुत मारा मार रहेगी भाई, इधर धूप ज़्यादा नहीं निकलेगी। देखो बादलों के पीछे चला गया सूरज। तो भाई ये थी वीडियो आज की इस बारे में कि यहाँ पे वेदर का, मौसम का क्या रोना धोना है। होपफुली तुम लोगों को थोड़ी सी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिली होगी आज। तो बने रहो, अपनी सेहत का ध्यान रखो, ऐश करो, मज़े करो। भूलना मत प्लीज़ लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर लो, कमेंट कर लो, मुझे बताओ कैसी लगी वीडियो। और फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में बहुत जल्द। बाय।